हेलो गाइज, आपका एक बार फिर से स्वागत है और अपडेट है आरपीएससी और कर्मचारी चयन बोर्ड की ओर से आगामी दिनों में जो एग्जाम करवाए जाने हैं उन्हीं के रिगार्डिंग आप देख सकते हैं। नया साल देगा बेरोजगार युवाओं को खुशियां, अनेक भर्ती परीक्षाएं होगी, युवाओं में जागी उम्मीद, कोचिंग सेंटर होने लगे आबाद। तो यहाँ पे देखिए कौन कौन से एग्जाम आपके आगामी दिनों में होने वाले हैं आरपीएससी और कर्मचारी चयन बोर्ड के। यहाँ पे देखिए बता रखा है, आरपीएससी के बता रखे हैं, जैसे सहायक आचार्य का हो गया, पुस्तकालय अध्यक्ष का हो गया, शारीरिक प्रशिक्षण अनुदेशक का हो गया। इसके अलावा आरएएस की मुख्य परीक्षा सत्ताईस और अट्ठाईस जनवरी को है। इसके बाद देखिए कर्मचारी चयन बोर्ड की भी बता रखी है, सूचना सहायक सीधी भर्ती परीक्षा 21 जनवरी को होनी है। इसके बारे में डिटेल से नोटिफिकेशन भी आज बोर्ड ने रिलीज कर दिया। इसके अलावा आपके कृषि पर्यवेक्षक की 4 फरवरी 2024 को ही बता रखी है। इसके अलावा इसमें बताया है कि कर्मचारी चयन बोर्ड की ओर से आपके जो आगामी दिनों में एग्जाम होंगे उनमें आपके पांचवा विकल्प भी ऐड हो जाएगा, जिसमें आपको ई वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, यानी पांच ऑप्शन देखने को मिलेंगे A B C D E, जिसमें आपको यदि चारों में से कोई भी ऑप्शन नहीं आ रहा तो फिर आपको पांचवा जो विकल्प है उसको आपको चुनना होगा, यानी आप अपनी ओ एम आर सीट को खाली नहीं छोड़ सकते, पांचवा विकल्प आपको चुनना ही होगा यदि आपको आंसर नहीं आ रहा तो। यदि आप खाली छोड़ देते तो एक बटा तीन अंक आपका कट जाएगा। इसके अलावा दस परसेंट से अधिक यदि आप क्वेश्चन छोड़ देते हो तो आपको अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा। इसके लिए आपको दस मिनट का एक्स्ट्रा टाइम भी मिल जाएगा। बाकी अब अपन है जो सूचना सहायक सीधी भर्ती परीक्षा इक्कीस जनवरी को होनी है, इसका जो नोटिफिकेशन आया है वो देख लेते हैं। देख सकते हैं ये सूचना सहायक सीधी भर्ती परीक्षा का नोटिफिकेशन है जो कि आज बोर्ड ने फिर से रिलीज किया है और इसमें बताया है कि आपकी ये परीक्षा इक्कीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को होने वाली है। टाइमिंग आपका दस बजे से और एक बजे के बीच में रहने वाला है। इसमें यहाँ पे बताया है कि आपके ई वाला ऑप्शन यानी पांचवा विकल्प भी अब आपको पेपर में देखने को मिलेगा। एडमिट कार्ड के बारे में बताया है कि एडमिट कार्ड आपको ये ऑफिशियल वेबसाइट है W W dot R S M S S B Rajasthan dot gov dot in, यहाँ से आपको एडमिट कार्ड है वो देखने को मिलेगा। यहाँ से आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। तो अब आप समझ गए होंगे कि आपके कृषि पर्यवेक्षक का पेपर चार फरवरी दो हज़ार चौबीस को है और जल्द ही बोर्ड उसके बारे में भी ऐसा ही नोटिफिकेशन हो सकता है रिलीज करे। तो यदि आप अभी तक भी अपनी प्रिपरेशन है वो स्टार्ट नहीं किए हो तो अभी भी कर दीजिए। आपके सुपरवाइजर का पेपर है चार फरवरी दो हज़ार चौबीस को ही होने वाला है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।